अपने प्राकृतिक, एंटिबाउटिक और एंटिवाइरल गुनों के साथ प्यास का उप्योग प्राचीन काल से औशधिय प्रयोजनों के लिए किया जाता रहा है। मानव शरीर पर इस पोशक तत्व के सकारात्मक प्रभाव, जो स्वास्थ्य जगत को चकित करते हैं, असंख्य हैं और हर दिन एक नया लाब घोजा जा रहा है। यह भोजन जो हमारे शरीर को अविश्वस्निय लाब प्रदान करता है, खास कर जब खाना पकाने से सेवन किया जाता है, कई चयाप्चे रोगों के लिए अच्छा है। प्यास के सेवन के क्या फाइदे हैं? इसका सेवन कितना और कब करना चाहिए? आईए एक साथ जाच करें। जीवानों की संख्या को बढ़ा कर हमारी सभी पाचन क्रिया को सुधारता है और आतों के वनस्पतियों की सुरक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण जिम्मेदारी लेता है। इसके अलावा प्यास क्वेर सेटिन का एक सम्रिध स्रोत है। शरीर में रक्ट शरकरा के स्तर को नियंतरित करने के लिए क्वेर सेटिन आवश्यक है। विशेश रूप से यह फॉसफोरस के साथ सहयोग करता है और आंत में शरकरा के अवशोशन को कम करता है। इसकी उच्च एंटियोक्सीडेंट सामगरी के साथ यह शरीर में अतिरिक्ट एडीमा और विशाक पदार्थों को हटाने की सुविधा प्रदान करता है। रक्ट शरकरा और पाचन तंत्र दोनों में इसके योगदान के साथ इसमें मौझूद विटामिन सी शरीर में चयाप्चे गतिविधियों की गुनवत्ता को बढ़ाता है और उर्जा चयाप्चे में वसा कोशिकाओं के उप्योग को प्रोचसाहित करता है। साथ ही प्यास में पाए जाने वाले खनिज रक्त को पतला करने वाले प्रभाव दिखाते हैं जिससे नसों में प्लाक के निर्मान को रोपने और नसों में सूजन से लड़ने में मदद मिल है। विशेश रूप से प्यास जो ट्राइगलिसराइड के गठन और खराब कॉलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करता है। लंबे समय में हरिदय रोगों के जोखिम को कम करने में योगदान देता है। इसकी समरिध पोटेशियम सामगरी के साथ यह धारीदार मानस्पेशियों के काम में और शरीर के जल संतुलन को बनाए रखने में बहुत प्रभावी है। कई शारीरिक समस्याओं के लिए अच्छा है क्योंकि इसमें लाबकारी योगिक होते हैं जो सईयुक्त और हड़ी के उतकों की सुरक्षा के लिए काम करते हैं। इसके अलावा फॉसफोरस और कैल्शियम जैसे उच्छ योगिक हड़ीयों के स्वास्थ्य के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। हड़ीयों के रखरखाव के लिए परियाप कैल्शियम आवश्यक है। आधा प्याज में लगभग 40 मिलीग्राम कैल्शियम होता है। इसमें आयरन और कॉपर की मात्रा भी होती है। जो दोनों हड़ीयों के स्वास्थ्य को बनाई रखने के लिए आवश्यक है। ये पदार्थ पोटेशियम के साथ सहयोग करके मानस्पेशियों के संकुचन को बढ़ाते हैं। ये मानस्पेशियों को आराम देता है और मजबूत करता है। एक मजबूर, मास पेशी उतक दिन के दोरान हमारे जोरों पर भार से राहत देता है और लंबे समय में हमारे पूरे शरीर के स्वास्थियों में सुधार करता है। दूसरी और, नियूरो टॉक्सिन मस्तिष्ट के आंतरिक उतकों में बन सकते हैं जो कुछ कारियों को रोकते हैं। प्यास जिसमें बहुत अधिक एंटिवाइरल सामगरी होती है। शरीर में हानिकारक विशाक पदार्थों को बांधता है और उन्हें बाहर निकाल देता है। ये तंत्र का तंत्र पर आराम प्रभाव दिखाता है। बीमारियों के खिलाफ प्याज, आधा प्याज, एक व्यक्ति की दैनिक विटामिन सी की जरूरत का 30 प्रतिशत पूरा करता है। एक अंटियोक्सीडेंट के रूप में विटामिन सी, अन्य योगिकों के साथ हमारे शरीर के जीवानों और वाइरल रोगों के प्रतिरोध को बढ़ाता है। पीरियद्स के दोरान वीमारी के दोर से उबरना आसान बनाता है जब प्रतिरक्षा प्रनाली कमजोर होती है। जैसे की फ्लू, सर्दी और फ्लू, तो क्या प्यास खाने से कोई नुकसान है, कब और कितना सेवन करना चाहिए। सबसे पहले तो प्यास की तयारी में अतिरिक तेल का इस्तिमाल सेहत के लिए ज़्यादा फाइदेमन नहीं होगा। हमने जिन लाभों का उलेक किया है। वे उप्योग प्रक्रियाओं के दोरान प्यास की स्वस्थ तयारी और खपत पर आधारित है। बहुत अधिक तेल और नमक का उप्योग करके तयार किया गया प्यास फाइदेमन नहीं बलकी हानिकारक होगा। साथ ही प्यास के सेवन से पेट की समस्या वाले लोगों को परेशानी हो सकती है। इस कारण से पेट के एसिड असंतुलन वाले व्यक्तियों को विषेश रूप से पका कर प्यास का सेवन करना चाहिए और सेवन करते समय साबधान रहना चाहिए। तो प्यास का सेवन कितना करना चाहिए? विशेशग्य सप्ताह में 2-3 दिन सही परिस्थितियों में तैयार प्यास के एक हिस्से का सेवन करने की सलाह देते हैं खासतोर पर इम्यून सिस्टम को मजबूत करने के लिए प्यास बहुत जरूरी है इस जानकारी के आलोक में आप प्यास को अपने आहार में शामिल कर सकते हैं और इसके दीर कालिक लाबों का लाब उठा सकते हैं अगर आप हमारे विडियो को पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूले अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है अच्छी तरह से रहें सूचित रहें